कभी कभी उन्होंने अपना ख्याल रखा होगा आप लोगों के सामने, लेकिन असेंबली के अंदर या किसी औपचारिक मीटिंग में या जब वोट का समय आया तो सभी लोगों ने सर्वसम्मति से इसे पास किया। तो अब अब कुछ बोलते हैं तो वो उनकी निजी राय है, लेकिन जो कानून है इस राज्य का, शराबबंदी का, पूर्ण नशाबंदी का, वो यथावत है, रहेगा और हम लोग उसे और सख्ती से लागू करेंगे। अस्सी प्रतिशत से ऊपर, पचासी प्रतिशत से ऊपर और महिलाएं पंचानवे प्रतिशत से ऊपर शराबबंदी का समर्थन करती हैं। महिलाओं का या परिवारों का रहन सहन में सुधार आया है और ख़ास करके जो छेड़खानी इत्यादि के मामले थे या एक्सीडेंट के मामले थे वो सब में कमी आई है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Media Darshan और मैं हूं आपके साथ सचिन तिवारी। बीते दिन पहले jitan ram manjhi ने एक बयान दिया था कि आप लोग बिहार में वोट उसी को कीजिए जो लोग शराबबंदी कानून हटा दे, जो लोग बालू प्रतिबंधी हटा दे। देखिए, उनके इस बयानों पे पलटवार करते हुए बिहार सरकार के मद्य निषेध विभाग के मंत्री Sunil Kumar ने बड़ा हमला बोला और साफ साफ कह रहे हैं कि jitan ram manjhi जब साथ में थे तो इस तरीके का बात नहीं किया करते थे। तमाम मुद्दों की जानकारी देते हुए क्या कुछ कह रहे हैं मद्य निषेध विभाग के मंत्री Sunil Kumar, सबसे पहले आप इस वीडियो में देखिए।
हैं कि दारू और बालू चालू होगा तभी आप लोग वोट दीजिएगा।
जैसा कि आप लोगों को माननीय मंत्री जी ने भी कहा कि शराबबंदी से व्यापक फ़ायदा हुआ सभी लोगों को, सभी वर्गों को। और हम लोगों ने जो सर्वे, अंतिम सर्वे कराया सी एन एल यू से, तो उसमें भी स्पष्ट है कि मेजॉरिटी, जो अधिकांश लोग हैं, अस्सी प्रतिशत से ऊपर, पचासी प्रतिशत से ऊपर और महिलाएं पंचानवे प्रतिशत से ऊपर शराबबंदी का समर्थन करती हैं और इससे फ़ायदे भी हुए हैं। और ख़ास करके महिलाओं का या परिवारों का रहन सहन में सुधार आया है, उनके जो आय है वो बढ़ी है, जो रोज़मर्रा के जो खर्चे हैं ख़ास करके कपड़ों पर या खाने पर, इन सब चीज़ों पर बेहतरी हुई है। और ख़ास करके जो छेड़खानी इत्यादि के मामले थे या एक्सीडेंट के मामले थे वो सब में कमी आई है। पर्व त्योहारों के दौरान विधि व्यवस्था संधारण में प्रशासन को मदद मिली है।
सर, मांझी जी को ये सब क्यों नहीं नजर आता है?
मांझी जी ने, सभी लोगों ने असेंबली में, काउंसिल में पक्ष में वोट दिया था, एक भी वोट डिसेंटिंग वोट नहीं था, विपक्ष में एक भी वोट नहीं था जब इस कानून को पास किया जा रहा था दो हज़ार सोलह में। इसलिए और ये भी मैं बताना चाहूँगा कि अब तक लिए एक सौ बत्तीस लोगों को जिनकी मौतें शराब जहरीली शराब से हुई थी, चार चार लाख रुपया एक सौ बत्तीस आश्रित परिवारों को मिल चुका है और शेष हम लोग उसका जो प्रक्रियाधीन है हम लोग शीघ्र उसका भी भुगतान कर देंगे।
पर मंत्री सुनील जी, आपको नहीं लगता कि मांझी जी जिस तरीके से समाज के बीच में इस तरह का बयान दे रहे हैं, उससे कहीं ना कहीं मद्य निषेध विभाग की जो मुश्किलें हैं बढ़ेगी, क्योंकि जागरूकता को लेकर आप लोग भी पहल करते रहे हैं समाज में जागरूक करने के लिए लोगों को, तो ऐसे में इस तरीके का बयान आना एक वरिष्ठ नेता की तरफ से, आपको नहीं लगता समाज में कहीं ना कहीं जो संदेश है वो?
देखिए, हर व्यक्ति को और ख़ास करके श्रद्धेय मांझी जी को भी सोचना चाहिए कि जिसके वो लोग पक्षधर रहे हैं और जब वो हम लोगों के साथ सरकार में थे तब तो वो बिल्कुल साथ में थे, कभी उन्होंने किसी मीटिंग में नहीं कहा, कभी-कभी उन्होंने अपना ख्याल रखा होगा आप लोगों के सामने, लेकिन असेंबली के अंदर या किसी औपचारिक मीटिंग में या जब वोट का समय आया तो सभी लोगों ने सर्वसम्मति से इसे पास किया। तो अब अब कुछ बोलते हैं तो वो उनकी निजी राय है, लेकिन जो कानून है इस राज्य का, शराबबंदी का, पूर्ण नशाबंदी का, वो यथावत है, रहेगा और हम लोग उसे और सख्ती से लागू करेंगे।
तो अभी आपने देखा बिहार सरकार के मद्य निषेध विभाग के मंत्री Sunil Kumar ने jitan ram manjhi को लेकर साफ साफ कह दिया है कि जब साथ में थे तो इस तरीके का बात नहीं किया करते थे, लेकिन अब कर रहे हैं। उसको लेकर मद्य निषेध विभाग इसको सख्ती से लागू कराने के लिए, शराबबंदी पूर्ण रूप से लागू कराने के लिए दृढ़ संकल्पित है। साथ ही मुख्यमंत्री nitish kumar लगातार प्रयास कर रहे हैं कि बिहार में शराबबंदी कानून पूर्ण रूप से लागू हो, आगे भी लागू रहेगा, इसे हम लोग सख्ती से लागू कराएंगे। धन्यवाद। ऐसी तमाम खबरों को जुड़े रहे हमारे साथ। प्लीज हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें।